नमस्कार, मैं हूं अंकित मनोहर, आप देख रहे हैं BT News Bihar। अभी हम हैं चांदपुरा पंचायत में, जहां के एक पंचायत समिति कैंडिडेट हैं पूजा देवी। उनके तरफ से उनके पति हैं जो पक्ष रख रहे हैं, पेशे से पत्रकार भी हैं, नाम है अजय शास्त्री। अभी हम इनसे जरा जानते हैं कि इस बार जो पंचायत समिति के लिए पद के लिए उतरे हैं ये इस बार के पंचायती चुनाव दंगल में, तो किन मुद्दों को लेकर उतरे हैं। जरा हम इनके बारे में जब हम यहाँ के गांव में आए थे जरा पता लगाए तो पता चला कि सबसे ज्यादा घर घर जाने वाले कैंडिडेट बिना शोर शराबे के हर कैंडिडेट से जड़ से जुड़े हुए आदमी हैं अजय शास्त्री जी। जरा इनसे और हम डिटेल में जानते हैं कि ये किन मुद्दों को लेकर इस बार पंचायत चुनाव में उतरे हैं। तो अजय जी, हमको जरा ये बताइएगा कि इस बार जो पंचायती चुनाव दंगल में आप उतरे हैं तो आप किन मुद्दों को लेकर उतरे हैं?
हम चांदपुरा को प्रखंड बनाएंगे। चांदपुरा को प्रखंड जिस प्रकार लोग आज़ादी के बाद भी सन से आज़ादी के बाद भी अपने आप को सुरक्षित और नहीं महसूस कर पा रहे हैं और तमाम आलाओं अधिकारियों के द्वारा और नेताओं के द्वारा बार बार चांदपुरा को प्रखंड बनाने की बात कह कर लिखित दे कर के भी और जिस तरह से इसको नीमा पहुंचा दिया गया, हमने कहा कि चांदपुरा को नेता नहीं बेटा चाहिए, क्योंकि नेता उन्नीस सौ सैंतालीस से आज तक ठगते आ रहे हैं। हमारे रीजन में मेरा पैंतीस वर्ष उम्र हुआ, कम से कम चार बार विधायक बने भाजपा के पूर्व में भोला बाबू, कांग्रेस भी सत्ता में आई, तेजस्वी यादव भी यहाँ आए और सभी इसको जो है प्रखंड बनाने की बात को लेकर के पूरा चुनावी अपना क्रिएट कर लिए, माहौल कर लिए। और आज तक जो है अमिताभ भूषण के रीजन तक चांदपुरा ही प्रखंड में था। हमारे वर्तमान विधायक हैं, डेढ़ साल इनका कार्यकाल रहा। हालांकि रहा तो किसी विधायक की कोई योजना धरातल पर नहीं है चांदपुरा में। चांदपुरा को समझते हैं अति पिछड़ा गांव, चांदपुरा को कोई ध्यान नहीं देते हैं। तो चांदपुरा को हम जो है अगर जनता हमको जनादेश देती है तो हम चांदपुरा को जी नहीं जान लगा देंगे, चांदपुरा को प्रखंड बना देंगे।
तो आपने सुना कितने दमखम के साथ इस बार के जो पंचायत समिति के उम्मीदवार हैं उनके पति अजय शास्त्री कितने दमखम के साथ इस बार उतरे हैं चुनावी पंचायती चुनाव दंगल में। और जोर शोर से इन्होंने कहा कि अगर जनता मालिक हमें आशीर्वाद देती है और पंचायत समिति बनाती है तो हम चंदपुरा को प्रखंड बना देंगे और विकास की बिल्कुल गंगा बहा देंगे। तो हम भी और भी इनसे जानते हैं कि आप अगर जनता मालिक आपको आशीर्वाद देती है तो जीतते ही सबसे प्राथमिकता किन कार्यों को देंगे?
प्रखंड के लिए पहला मेरा कार्यक्रम रहेगा मैडम का, कि इनको सांसद के आवास पर, दिल्ली अवस्थित आवास पर, कार्यालय पर चांदपुरा की पहली पंचायत समिति सदस्य पूजा देवी उनके आवास पर धरना पर बैठेगी और चांदपुरा के लिए जो जनता मालिकों को हमने कहा है कि जी नहीं जान लगा देंगे, चांदपुरा को प्रखंड बना देंगे, वह आमरण अनशन पर बैठेंगे जब तक सांसद विधायक नहीं करवाएंगे चांदपुरा को प्रखंड के लिए, वहीं दम तोड़ देगी, लेकिन चांदपुरा को प्रखंड बना के।
आपने सुना एक बहुत ही दमखम के साथ अजय शास्त्री ये एक ये घोषणा कर रहे हैं चांदपुरा पंचायत के लिए कि अगर ये चांदपुरा प्रखंड नहीं बना तो इसके लिए दम तोड़ने तक को तैयार हैं, जी जान लगाने के लिए तैयार हैं। तो सबसे प्राथमिकता आप दे रहे हैं कि सबसे पहले प्रखंड बनाना है, और भी इसके बाद और क्या योजना है आपकी?
बिल्कुल, देखिए हम घुमा फिरा के बात नहीं करेंगे, हम वही बात फिर कर रहे हैं। अगर एक प्रखंड बन जाता है चांदपुरा, जो कि बरसों से आज़ादी के बाद से जो है गुमराह कर दिया गया है इन नेताओं के द्वारा, अगर एक चांदपुरा, एक चांदपुरा के प्रखंड नहीं जा रहा, पाँच हजार व्यक्ति जितना मतदाता हैं, यहाँ आठ हजार मतदाता हैं लगभग पूरे पंचायत का, रोजगार छीन रहा है और यह काम हमारे माननीय विधायक और सांसद जी कर रहे हैं। इसलिए रोजगार छीन रहा है हर घर से। हाँ हाँ, एक तरफ सरकार देती है कि हम हर घर को रोजगार दे रहे हैं, हर हाथ को रोजगार दे रहे हैं, हमारे पाँच हजार मतदाताओं का रोजगार छीनने का कार्य कर रहा है। तो ऑलरेडी जितना हमारा कुछ नहीं मुद्दा, हमारा सबसे पहले चांदपुरा प्रखंड बने और चांदपुरा ही मेरी प्रखंड ही परम प्राथमिकता रहेगी।
तो आपने सुना अभी अजय शास्त्री जी को, जो बेबाकी से, बेबाक बोल से एकदम पंचायत के लिए बोल रहे हैं। अच्छा अजय जी, आप ये बताएं, आप BT News Bihar के माध्यम से अपने चांदपुरा पंचायत की जनता से क्या आह्वान करना चाहेंगे?
अ- अभी तक जिस प्रकार से मतदाता मालिक हम पर आशीर्वाद बनाए हुए हैं, आप मेरा घर कभी देख लीजिए, अभी देख लीजिए चल करके, मेरा टूटा हुआ घर है और मैं उन टूटे हुए व्यक्तियों के लिए बना हूँ और मेरा लक्ष्य है, आज मैं उन्हीं के साथ चल रहा हूँ और अपने में भी ढाला हुआ हूँ। मैं कोई अमीर नहीं हूँ, पत्रकार हूँ पेशे से। आज तक कोई जनता मालिक आपको नहीं कहेंगे हमारे पास आज भी प्रचार के लिए पैसा नहीं है। और आप पता कर लीजिए अपने माध्यम से भी और जनता के माध्यम से भी, हम एक अपनी प्रचार गाड़ी तक नहीं घुमा पाए हैं, प्रचार गाड़ी घुमा नहीं पाए हैं पैसे के अथी में। लेकिन जनता मालिक का आशीर्वाद अगर बना रहेगा तो वही जो बोले जी नहीं जान लगा देंगे, चांदपुरा को प्रखंड बना देंगे। जनता मालिक का यही बहुत बहुत आभार। इसी प्रकार तक हमको पंद्रह तारीख तक बनाए रखें और हम कह रहे हैं एक नए सिरे से नया विकास का मोर्चा देंगे और नया इतिहास चांदपुरा के लिए रचा जाएगा। एक ऐसा ही नेता नहीं बेटा देंगे उनको, जो उनके हर कदम से कदम मिला करके चलने का प्रयास, सबका मान सबका सम्मान देंगे। BT News Bihar के माध्यम से।
आपने अभी सुना अजय शास्त्री जी को, जो एकदम हुंकार भरे हैं, प्रखंड के विकास के लिए बिल्कुल तर्प, अपने पंचायत के विकास के लिए बिल्कुल तत्पर हैं और कह रहे हैं कि चांदपुरा को एकदम प्रखंड बना के ही छोड़ेंगे अगर जनता मालिक हमें आशीर्वाद देती है, और पंचायत के विकास के लिए किसी भी हद तक चले जाएंगे, अगर अपना जीवन भी दाव लगाना पड़े तो वो भी लगा देंगे। बहुत बहुत धन्यवाद, आप लोग बने रहे BT News Bihar के साथ और इसी तरह हम आपको हर पंचायत जाकर वहां का हाल खबर, वहां के उम्मीदवारों का पक्ष दिखाते रहेंगे ताकि आपको चुनने में आसानी हो। धन्यवाद।